नमस्कार, लोकसभा टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रतिबिंब शर्मा और आप देख रहे हैं सदन में आज। और सदन में आज में लोकसभा की आज की कार्रवाई का ब्यौरा आप तक हम पहुंचाएंगे। जी हां, कल बजट पेश किया गया वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के द्वारा और आज उसके बाद लोकसभा की कार्रवाई का पहला दिन था और लोकसभा की कार्रवाई नियत समय यानी कि शाम को चार बजे प्रारंभ हो गई। और जैसे ही लोकसभा की कार्रवाई शाम चार बजे शुरू हुई उसके बाद प्रश्नकाल प्रारंभ हुआ और प्रश्नकाल में भोला सिंह जो सांसद हैं बुलंदशहर से बीजेपी के, उन्होंने चक्रवात से जुड़ा हुआ एक प्रश्न उठाया और उनके इस प्रश्न का उत्तर नित्यानंद राय माननीय मंत्री ने दिया। क्या कुछ प्रश्न था और क्या कुछ उत्तर था माननीय मंत्री जी का, ये देखते हैं बार।
कारण भारत के सभी तटवर्ती राज्यों, विशेषकर पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में भारी जान माल का नुकसान हुआ, परंतु देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी की दूरदर्शिता और कुशल नेतृत्व में सभी राज्यों में एनडीआरएफ के माध्यम से उचित सहायता और मार्गदर्शन प्रदान किया गया, जिसके फलस्वरूप इस दैवीय आपदा के कारण होने वाले जान माल के नुकसान को काफ़ी नियंत्रित किया जा सका है। माननीय अध्यक्ष जी, मैं आपके माध्यम से माननीय मंत्री जी से जानना चाहूँगा कि तूफान के कारण होने वाले नुकसानों के पूर्वानुमानों के लिए हमारी सरकार ने सदैव नव और नूतन टेक्नोलॉजी प्रौद्योगिकी का प्रयोग किया है। क्या सरकार इस संबंध में किसी स्वदेशी तकनीकी का प्रयोग करके आत्मनिर्भर भारत के लक्ष्य को प्राप्त करने की दिशा में बढ़ रही है?
माननीय सदस्यगण, आप जिन तख्तियों को लेकर आए हैं, प्रश्नकाल में आज किसान कल्याण पर ही महत्वपूर्ण प्रश्न लगे हुए हैं। अच्छा हो आप ये काम सदन के अंदर प्रश्नकाल जो आपको अधिकार दिया उससे पूछें। ये तख्तियां नारेबाजी का काम आप सदन से बाहर करेंगे तो उचित रहेगा। माननीय मंत्री जी।
जी अध्यक्ष महोदय, जहां तक माननीय सदस्य जी ने जो प्रश्न किया है उस पर मैं कहना चाहूंगा कि अनुभव के आधार पर तथा भविष्यवाणी में एडवांस टेक्नोलॉजी के प्रयोग से साइक्लोन और सुपर साइक्लोन के बाद की किसी भी स्थिति से निपटने में अपनी क्षमता में सुधार किया है। इससे इस, इसको इस रूप में स्पष्ट किया जा सकता है कि उन्नीस सौ निन्यानवे के दौरान उड़ीसा में आए सुपर साइक्लोन से दस हजार लोगों की जानें गई थी, जबकि इतनी ही तीव्रता वाले साइक्लोन साइक्लोन फनी के समय केवल पैंसठ लोगों की ही मौत हुई है।
जी हाँ, आपने सुना, मंत्री महोदय जब उत्तर दे रहे थे तब भी शोरगुल लगातार बना हुआ था और वो बता रहे थे कि अम्फान चक्रवात में केवल पैंसठ लोगों की मौत हुई, जबकि 1999 में इसी क्षेत्र में आए चक्रवाती तूफान में दस हजार लोगों की मौत हो गई थी। इसकी वजह ये रही कि इस बार हम जान माल की हानि को कम करने में कामयाब हुए, क्योंकि हमने तकनीक का सहारा लिया था। हमारा मौसम विभाग अब बहुत ज़्यादा अपडेट हो गया है और मोदी सरकार ने बहुत त्वरित कार्रवाई, बहुत त्वरित कदम उठाए थे, इसलिए जान माल की हानि काफ़ी कम हुई थी। लेकिन जब उत्तर दे रहे थे नित्यानंद राय, लगातार विपक्ष की ओर से शोर शराबा हो रहा था। उससे ठीक पहले लोकसभा अध्यक्ष ने अपील भी की और माननीय विपक्ष के सांसदों से कहा कि चूंकि आप किसानों की बात यहां पर करना चाह रहे हैं, प्रश्नकाल के दौरान महत्वपूर्ण कृषि कल्याण से जुड़े हुए तमाम प्रश्न लगे हुए हैं, वो उन प्रश्नों पर चर्चा होने दीजिए, मंत्री महोदय क्या उत्तर देते हैं उसकी प्रतीक्षा कीजिए। लेकिन शोर शराबा लगातार बना रहा और पांच बजे तक के लिए लोकसभा की कार्रवाई को स्थगित करना पड़ा। सीधा रुख करते हैं अपने सहयोगी सूरज मोहन झा की ओर। सूरज, लगातार शोर शराबा बना रहा जबकि प्रश्नकाल शुरू हो गया। आपको याद होगा जब पिछले आ, सत्र में प्रश्नकाल नहीं रखा गया था, वजह थी कोरोना काल, तब लगातार विपक्ष की ओर से ये सवाल दागे जा रहे थे कि क्या सरकार प्रश्नों से बचना चाहती है, क्या इस सरकार के पास प्रश्नों के उत्तर नहीं है, अगर ऐसा है तो फिर प्रश्नकाल क्यों नहीं रखा गया। इस बार इस बजट सत्र में प्रश्नकाल रखा गया है, प्रश्नकाल शुरू भी हुआ, प्रश्न पूछा गया, उत्तर दे रहे थे माननीय मंत्री महोदय, लेकिन उसी बीच लगातार शोर शराबा होता रहा।
बिल्कुल प्रतिबिंब, हमने देखा था जो पिछला मानसून सत्र कोरोना काल के साय में हुआ था और कोरोना की वजह से एहतियात बरतने के लिए समय को चार घंटे रखा गया था, उसमें प्रश्नकाल नहीं रखा गया था। तो विपक्ष की तरफ से तमाम आरोप लगाए गए थे सरकार की तरफ से कि आप अपना विधायी कामकाज को पूरा करवा रहे हैं, जो महत्वपूर्ण चर्चाएं हैं वो तो आप करवा रहे हैं, लेकिन प्रश्नकाल आप नहीं ले रहे हैं, जो सांसदों का अपना निजी अधिकार होता है, क्योंकि उसमें वो दलगत राजनीति से ऊपर उठकर मंत्रालयों से सीधा सवाल पूछ सकते हैं। तब ऐसा लग रहा था, सरकार ने दलील दी थी कि कोरोना काल में चूंकि एहतियात बरतते हैं इसलिए नहीं लिया जा रहा है, लेकिन विपक्ष के अपने आरोप थे। इस बार जब बजट सत्र की शुरुआत हुई है और प्रश्नकाल को लिया गया है, समय को भी पाँच घंटे किया गया है, तो उसके बावजूद हमने जो आज तस्वीर देखी है, पहले दो दिन हमने देखा राष्ट्रपति अभिभाषण के बाद और कल बजट के बाद सब कुछ ठीक था, लेकिन आज जैसे ही प्रश्नकाल शुरू हुआ, लोकसभा अध्यक्ष चैम्बर में आए, सदन के अंदर आए, वैसे ही विपक्ष के सारे सांसद वैल में नारेबाजी करते हुए और तख्तियां और बैनर लेकर आ गए, जिसको लेकर लोकसभा अध्यक्ष ने आपत्ति भी जताई थी कि बैनर और जो प्ले, कार्ड्स हैं वो आप सदन में नहीं ला सकते हैं। लोकसभा अध्यक्ष की तरफ से बार बार अपील की जा रही थी कि प्रश्नकाल को चलने दीजिए, क्योंकि इसी प्रश्नकाल की आप बार बार मांग कर रहे थे कि सांसद अपने सवाल जो है मंत्रालयों से पूछना चाहते हैं, अब वो मौका मिला है, आप पूछिए। और जिस मुद्दे को आप उठा रहे हैं, वेल में आज खासतौर से जो तीन किसानों के से संबंधित बिल थे, खेती किसानी की बात वो उठा रहे चाह रहे थे, उन्होंने कहा कि आज प्रश्नकाल में ज्यादातर सवाल जो प्रश्नकाल में है वो कृषि और किसान कल्याण से संबंधित है और इसको लेकर मंत्री भी सदन में तोमर साहब मौजूद थे। उन्होंने कहा कि प्रश्नकाल को चलने दीजिए, आप जब ये प्रश्न मूल प्रश्न आएंगे तो उसमें सप्लीमेंट्री में तमाम सांसदों को मौका दिया जाएगा, वो सवाल पूछे और मंत्री जी उसका उत्तर देंगे। प्रतिबिंब।
जी जी, आप बने रहिए लगातार और हम लोग दिखाते हैं कि लोकसभा की कार्रवाई जब एक बार फिर से पाँच बजे शुरू हुई तब अधीर रंजन चौधरी, जो कि लोकसभा के भीतर कांग्रेस के नेता है, वो उठे और उन्होंने कृषि कानूनों से जुड़ी हुई चर्चा शुरू करने की मांग की। उन्होंने कहा किसानों के मुद्दे पर सदन बोलना चाहता है और सदन पर इसकी चर्चा होनी चाहिए। क्या कुछ कहा अधीर रंजन चौधरी ने सदन के भीतर, आइए देखते हैं।
किसानों ने आज किस तरीके की आंदोलन कर रहे हैं, लगभग अब तक 170 के आसपास किसानों की जान गंवाने पर ही आंदोलन के लिए।
हम तैयार हैं ना वार्ता करने के।
लेकिन सर ये यही तो हम चाहते हैं, सारे जो बिजनेस आप रख रहे हैं इसके पहले शुरुआत तो कीजिए, ये किसान आंदोलन की मुद्दा के ऊपर चर्चा शुरू कीजिए, बाकी सारे प्रेसिडेंशियल बाद में हो सकता।
माननीय राष्ट्रपति जी के अभिभाषण के समय आप इस विषय पर भी चर्चा कर सकते हैं।
लेकिन सर किसान, किसान की जो मुद्दा है सर, आज किसान के ऊपर जिस ढंग से अत्याचार हो रहा है, लगता है कि हम ब्रिटिश जमाने में पहुंच गए हैं।
हाँ, किसान के प्रश्नकाल में भी, प्रश्नकाल में भी किसान कल्याण से ज्यादा।
सर ये ब्रिटिश जमाना महसूस हो रहे हैं। आप।
मान्य सदस्यगण, मुझे कुछ विषयों पर स्थगन प्रस्ताव की सूचना प्राप्त हुई है। मैंने स्थगन प्रस्ताव की किसी सूचना के लिए अनुमति प्रदान नहीं की गई है। मान्य सदस्यगण, मुझे सूचित करना है कि संसदीय कार्य मंत्री ने मुझे एक अनुरोध प्राप्त हुआ है, जिसमें उन्होंने निवेदन किया है कि वर्तमान कोविड 19 की स्थिति के कारण संसदीय कार्य राज्य मंत्री सत्रहवीं लोकसभा के पांचवें सत्र के दौरान कार्यसूची में सभा पटल पर रखे जाने वाले शीर्ष के अंतर्गत सूचीबद्ध किए गए पत्रों को सभी मंत्रियों की ओर से सभा पटल पर रखने की अनुमति प्रदान की जाए। मैंने उनके अनुरोध को स्वीकार कर लिया है। अर्जुन मेघवाल जी, आइटम नंबर टू से ट्वेल्व।
माननीय अध्यक्ष जी, मैं।
जी हाँ, लगातार शोर शराबा होता रहा। अधीर रंजन चौधरी जी से कहा, अधीर रंजन चौधरी कह रहे थे कि किसानों के मुद्दे पर बातचीत होनी चाहिए और लोकसभा अध्यक्ष ने कहा कि चर्चा के लिए सदन तैयार भी है। उसके बावजूद भी शोर शराबा नहीं रुका और शोर शराबा के बीच ही जो है एक सूचना भी पढ़ी। लोकसभा अध्यक्ष ने कहा कि स्थगन प्रस्ताव की सूचना मिली है, लेकिन वो किसी भी स्थगन प्रस्ताव की सूचना को हरी झंडी नहीं दिखा रहे हैं, उसके लिए तैयार नहीं है। साथ ही साथ उन्होंने संसदीय कार्य मंत्री का जो है ये आग्रह भी सदन के सामने रखा कि सभी मंत्रालयों से संबंधित प्रपत्र वो सदन के पटल पर एक साथ रखे जाएं, तो उसके लिए भी उन्होंने हामी भर दी। रुख करते हैं सहयोगी सूरज की ओर, लेकिन उससे पहले कृषि मंत्री ने क्या कहा जब अधीर रंजन चौधरी ने किसानों को लेकर सदन के भीतर बातचीत की मांग की, तो उठे सदन के भीतर कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर और उन्होंने क्या कुछ कहा ये देखते हैं।
माननीय अध्यक्ष महोदय, मैं आपके माध्यम से सभी सदस्यों को आग्रह करना चाहता हूं कि सदस्य अगर किसानों के बारे में चर्चा करने के लिए तैयार हैं तो सरकार सदन के भीतर भी और सदन के बाहर भी हमेशा चर्चा के लिए तैयार रही है। आज भी प्रश्नकाल में बड़ी संख्या में प्रश्न कृषि और कृषि कल्याण से संबंधित थे। माननीय अध्यक्ष महोदय, आपने भी आग्रह किया, अगर आज प्रश्नों पर चर्चा होती तो मैं समझता हूं आधी चर्चा पूरी हो गई होती, लेकिन सदस्यों ने ध्यान नहीं दिया है। ये सदन का समय बर्बाद हो रहा है। हम सब इस बात को भलीभांति जानते हैं, कोविड के संकट में अथक परिश्रम करके संसद का आयोजन किया जा रहा है। इसमें निश्चित रूप से सरकार का, गांव का, गरीब का, किसान का तमाम सारा कामकाज होना है, तमाम सारे नियम और कानून बनने हैं। मैं आपके माध्यम से यह बताना चाहता हूं, किसानों से चर्चा में सरकार पूरी तरह प्रतिबद्ध रही है और आगे भी रहेगी।
आइटम नंबर मैंने आसन से व्यवस्था दी है कि माननीय सदस्य अगर सीट पे विराजेंगे तो मैं माननीय अधीर रंजन जी को बोलने दूंगा।
Sir, I lay on the table 27 bills passed by the Houses of Parliament during the fourth session of 17th Lok Sabha and assented to by the President.
आप उनको बोलने दीजिए। आप माननीय सदस्य इनको कहिए, मैं आपको मौका दे रहा हूं। item number 13 महासचिव, आइटम नंबर 14 डॉक्टर सत्यपाल सिंह।
जी हाँ, अधीर रंजन चौधरी जी ने जब कहा कि किसानों के मुद्दे पर सदन के भीतर चर्चा होनी चाहिए, तब लोकसभा अध्यक्ष ने कहा कि सदन चर्चा के लिए तैयार है। इस बीच माननीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर उठे। उन्होंने कहा कि हर मुद्दे पर चर्चा के लिए सदन तैयार है। उन्होंने ये भी कहा कि आज प्रश्नकाल में किसानों से जुड़े हुए बहुत सारे प्रश्न हैं, कृषि कल्याण से जुड़े हुए तमाम प्रश्न हैं। उन प्रश्नों के माध्यम से भी जो विपक्ष चाहता है उस पर चर्चा हो सकती है, क्योंकि पहला ही प्रश्न, दूसरा प्रश्न जो था वो एमएसपी को लेकर था कि एमएसपी को क्या कानून बनाने वाली है सरकार, क्या प्रावधान है। लेकिन ये प्रश्न हो पाता उससे पहले ही शोरगुल हो गया और व्यवधान की वजह से आ, सदन की कार्रवाई को स्थगित करना पड़ गया था। लेकिन सदन की कार्रवाई जब फिर से पाँच बजे शुरू हुई, लोकसभा अध्यक्ष ने एक बार फिर से अपील की, अधीर रंजन चौधरी सामने आए और उन्होंने चर्चा करने की बात कही और कृषि मंत्री ने कहा कि चर्चा के लिए तैयार हैं। जब चर्चा के लिए सूरज सदन तैयार है, लोकसभा अध्यक्ष ने भी कह दिया और किस कृषि मंत्री ने भी खुद कह दिया कि चर्चा करने के लिए तैयार हैं, उसके बावजूद भी शोर शराबा होता रहा। लोकसभा अध्यक्ष ने तो यहां तक कहा कि प्रश्नकाल हो जाए तो मैं आपके नेता को यानी अधीर रंजन चौधरी जी को बोलने का अवसर भी दूंगा, उसके बाद भी ये शोरगुल क्यों होता रहा?
लोकसभा अध्यक्ष ने न केवल कांग्रेस के लोकसभा में नेता अधीर रंजन चौधरी को बोलने का मौका देने की बात कही, बल्कि उन्होंने तमाम विपक्ष के जो दल थे जो इस विरोध प्रदर्शन में वेल में आ गए थे, उनके नेताओं को भी आह्वान किया था कि अगर आप लोग अपने आसन पे चले जाएं, व्यवस्थित हो जाएं, तो हम आप लोगों को भी इस मुद्दे पर बोलने का मौका दे सकते हैं। जिस तरह से प्रश्नकाल आज नहीं चला विपक्ष के हंगामे की वजह से, पाँच बजे जब सदन बैठा था उसके बाद भी लोकसभा अध्यक्ष ने आते ही सदन की जब शुरुआत की तो उन्होंने लोकसभा में कांग्रेस दल के नेता अधीर रंजन चौधरी को बोलने का मौका दिया। अधीर रंजन चौधरी ने उस मौके पर जो दिनों कृषि कानूनों को लेकर जो आंदोलन हो रहा है उसका मुद्दा उठाना चाहा उनका, और उन्होंने उसको लेकर पुरजोर तरीके से आवाज़ उठाई और शोरगुल विपक्ष का जारी रहा। इस बीच में हमने देखा जो महत्वपूर्ण सदन में पटल पे दस्तावेज रखने थे वो भी रखे गए। इस बीच कृषि मंत्री खड़े हुए। कृषि मंत्री ने साफ साफ कहा कि, कि जो सरकार, केंद्र सरकार है वो खेती किसानी के मुद्दे पे काफ़ी जो है वो सीरियस है और वो इस महत्वपूर्ण विषय को समझती है। अगर प्रश्नकाल को विपक्ष ने चलने दिया होता तो आज महत्वपूर्ण सवाल खेती किसानी पे थे और आधे जो जो शंकाएं विपक्ष की थी वो हो सकता था उस प्रश्नकाल में जो उत्तर कृषि मंत्री देते उससे उसका समाधान निकलता या वो संतुष्ट होते, लेकिन प्रश्नकाल नहीं चलने दिया गया। उसके बावजूद भी कृषि मंत्री ने कहा कि सरकार दोनों में, चाहे सदन के अंदर की बात हो या सदन के बाहर, दोनों जगह चर्चा के लिए तैयार है। जो दल हैं वो संसदीय राजनीति में संसद के अंदर इस मुद्दों को उठा सकते हैं और जो किसान हैं उनसे भी बातचीत का उन्होंने एक तरह से सदन के अंदर से संदेश दिया कि अगर वो भी बातचीत करना चाहते हैं तो सरकार के बातचीत के दरवाजे खुले हुए हैं। ये विषय काफी गंभीर है और सरकार इसको लेकर पूरी तरह तैयार है। लोकसभा अध्यक्ष ने बार बार विपक्ष के सांसदों से अपील की कि आप सदन को चलने दीजिए, राष्ट्रपति अभिभाषण पर जब चर्चा शुरू होगी तो आप सबको पर्याप्त समय दिया जाएगा, आप उस राष्ट्रपति अभिभाषण के जो धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा होगी उसमें इस मुद्दे को उठा सकते हैं। जो लोकतंत्र में और संसदीय लोकतंत्र में व्यवस्था है उस नियम के तहत आप इन मुद्दों को उठा सकते हैं। उसके उसके बावजूद भी हमने देखा विपक्ष का हंगामा जारी रहा, वो सुनने को तैयार नहीं थे, वो अपनी बात मनवाने को लेकर ऐसा लगता है हट धर्मिता में थे और उन्होंने बिल्कुल भी सदन को चलने नहीं दिया और उसके बाद सदन सात बजे तक के लिए स्थगित करना पड़ा। प्रतिबिंब।
जी हाँ, सात बजे तक के लिए सदन स्थगित करना पड़ा, लेकिन सदन स्थगित करने से पहले जब अधीर रंजन चौधरी बोल रहे थे तब भी लोकसभा अध्यक्ष ने राष्ट्रपति के अभिभाषण का भी विषय उठाया। शायद ये बात होने वाली थी कि अभिभाषण के दौरान भी कांग्रेस के एक माननीय सांसद सदन के भीतर, केंद्रीय कक्ष के भीतर शोर शराबा करते रहे, उसके बाद वॉकआउट कर गए कांग्रेस के सदस्य। क्या ये विषय भी शायद सदन के भीतर आ, बोला गया?
आ, वैसे तो अगर हम देखें तो शोर शराबे के अंदर ये सुना नहीं गया, लेकिन जिस तरह से हमने देखा था कि राष्ट्रपति अभिभाषण पे एक परिपाटी रही है कि महामहिम जो राष्ट्रपति हैं उनके अभिभाषण को देश की को, को जो संबोधन माना जाता है, बजट सत्र या संसद के साल के कैलेंडर की शुरुआत मानी जाती है, तो ऐसी परिपाटी नहीं है कि कोई शोर शराबा किया जाए। लेकिन इस बार हमने देखा पहले तो विपक्ष ने उस राष्ट्रपति अभिभाषण का बाइकआउट किया, उसके बावजूद हमने देखा कि कुछ सांसद जो थे वो केंद्रीय कक्ष के गेट के बाहर खड़े होकर शोर शराबा उन्होंने करना शुरू कर दिया था। तो जब राष्ट्रपति अभिभाषण पर चर्चा होती प्रतिबिंब, तो शायद इन सभी बिंदुओं पर चर्चाएं होती, क्योंकि एक संसदीय अब मर्यादा है, परिपाटी है, राष्ट्रपति की अपनी गरिमा होती है, उनके अभिभाषण को एक सम्मान दिया जाता है और संसदीय लोकतंत्र में सब चीज़ के लिए जगह है। अगर आपकी कोई असहमति है तो धन्यवाद प्रस्ताव पर जब चर्चा होती है तो चर्चा के माध्यम से सदन में आप उसे प्रकट करते हैं। और कई बार हमने देखा है जब सदन ऐसा को लगता है कि राष्ट्रपति अभिभाषण में किसी बिंदु पर उसकी असहमति है तो उसको संशोधन का भी पर्याप्त मौका यहाँ होता है, जिसकी संख्या ज़्यादा होती है वो उसे मनवा लेता है। तो ये सभी जब चीज़ें होती, चर्चाएं होती, सत्ता पक्ष अपनी बात रखता है या विपक्ष अपनी बात रखता, वो तब संभव होता है जब संसदीय मर्यादा और संसद के नियम कायदे के हिसाब से सदन को चलने दिया जाए और मुद्दों को उठाने का मौका मिले। प्रतिबिंब।
और जैसा कि आप बता रहे हैं कि शोर शराबा लगातार चलता रहा और एक बार फिर से लोकसभा की कार्रवाई को सात बजे तक के लिए स्थगित कर दिया गया और सात बजे के बाद फिर से सदन की कार्रवाई पुनः शुरू हुई। राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा शुरू हुई और लॉकेट चटर्जी जो कि बीजेपी की सांसद हैं, उन्होंने ये चर्चा शुरू की और चर्चा शुरू करते हुए उन्होंने पराक्रम दिवस मनाने को लेकर सरकार का धन्यवाद किया। कोविड 19 के समय कितना भयावह रहा और किस तरीके से सरकार ने एक के बाद एक कदम उठाए, उसकी भी चर्चा उन्होंने शुरू की। क्या कुछ कहा उन्होंने इस दौरान, ये सुनते हैं।
Lok Sabha assembled in this session are deeply grateful to the President for the address which he has been pleased to deliver to both houses of the Parliament assembled together on January 29, 2021. मैं आदरणीय अध्यक्ष महोदय का धन्यवाद करना चाहूंगी जो उन्होंने मुझे राष्ट्रपति जी के भाषण के बाद धन्यवाद प्रस्ताव में बोलने का मौका दिया है। मैं उनको हृदय से धन्यवाद करना चाहूंगी जो उन्होंने हमारे सरकार के सारे अच्छे कामों का उल्लेख किया। उनके ही दिखाए हुए पथ पे चल के हमारा ये सदन इस नए दशक में प्रवेश कर रहा है।
Never lose your faith in the destiny of India. There is no power on the earth which can keep India on bondage. India will be free and that too soon. Netaji. आज नेताजी का विचार हर दिन हमारे रागों में दौड़ता है। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी on Netaji's 125th birth anniversary have decided to celebrate his birthday on 23rd January as Parakram Divas every year. This day will be celebrated as a day of patriotic action and spirit of unity of the country. His 125th birth anniversary was celebrated by the Prime Minister in Kolkata. I was lucky enough to see this historic moment with my own eyes. Netaji has said that one individual can die for an idea, but that idea will, after his death, incarnate itself in a thousand lives. मैं इसी सदन के माध्यम से हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी को प्रणाम करना चाहती हूं कि जिनके निरंतर निरंतर परिश्रम से हमारा संसद ही नहीं पूरा देश का प्रेरणा मिलता है। लोकतंत्र अभिमान है मेरा।
जी हाँ, लॉकेट चटर्जी राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा की शुरुआत करते हुए चर्चा की शुरुआत करते हुए उन्होंने नेताजी सुभाष चंद्र के की जयंती को पराक्रम दिवस मनाने के लिए सरकार का धन्यवाद किया। 125वीं जयंती पर देश भर में साल भर कार्यक्रम होने वाले हैं, उसको लेकर उन्होंने उत्साह जताया और किस तरीके से सरकार जो है नेताजी सुभाष चंद्र बोस के बताए हुए रास्ते पर चल रही है उसका भी उन्होंने उल्लेख किया। हमारे सहयोगी सूरज लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। सूरज, लॉकेट चटर्जी तो बहुत साफगोई से जो है बातें रख रही थी, लेकिन उसके बावजूद भी लगातार सदन में वापस करो वापस करो के नारे चलते रहे।
बिल्कुल प्रतिबिंब, जैसे ही सात बजे सदन दोबारा बैठा, लोकसभा अध्यक्ष आए, उन्होंने राष्ट्रपति अभिभाषण के धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा के लिए आ, कहा। हमने देखा विपक्ष के सारे सांसद जो है वो वेल में आके फिर से नारेबाजी उन्होंने करना शुरू कर दिया। लोकसभा अध्यक्ष ने फिर से उनसे अपील की कि अब राष्ट्रपति अभिभाषण पे चर्चा चालू है, आप इस पर अपनी बात रख सकते हैं, आप लोग भी जनता के द्वारा चुनकर आए हैं, उनकी जनता की जो आकांक्षाएं हैं वो आप इस चर्चा में रख सकते हैं। लेकिन उसके बावजूद हमने देखा विपक्ष के जो सांसद थे वो सुनने को तैयार नहीं थे, जबकि उन्होंने अपील की थी अगर सही से वो लोग अपने आसन पे चले जाएं तो कुछ एक लोगों को बोलने का मौका भी वो दे सकते हैं या जो क्रम आएगा उसमें बोलने का मौका दे सकते हैं। और प्रतिबिंब इसे एक तरह से आप कह सकते हैं कि संसदीय लोकतंत्र में कई बार असमंजस की स्थिति हो जाती है, क्योंकि विपक्ष के कई दल ऐसे थे जो अपने सीटों पर बैठे हुए थे, वो वेल पर नहीं गए थे और वो लोग इसमें जो है चर्चा में भाग लेना चाहते थे। न केवल एनडीए बल्कि विपक्ष के भी कई दल थे वो लेना चाहते थे, लेकिन कुछ जो विपक्ष के दल थे उन्होंने इस पूरे मामले को हाईजैक कर लिया और हमने देखा कि वो चर्चा में शामिल नहीं हो पाए।
जी।
उसके बाद हमने देखा पश्चिम बंगाल से के हुगली से सांसद लॉकेट चटर्जी ने चर्चा की शुरुआत की राष्ट्रपति के अभिभाषण के धन्यवाद प्रस्ताव पर, और उन्होंने जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में केंद्र सरकार काम कर रही है उसका जिक्र किया। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती को जिस तरह से पराक्रम दिवस की, की घोषणा की गई, उसको लेकर उन्होंने गर्व की अनुभूति का एहसास की बात के साथ में कोविड के समय पर भारत के सरकार भारत सरकार ने जिस तरह से उस पूरे ही वैश्विक महामारी से निपटी है और अब जो जिस तरह से पूरे विश्व को भी हम वैक्सीनेशन अपना स्वदेशी उपलब्ध करा रहे हैं इसकी बात कही, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने देखा कि शोर शराबा लगातार जारी रहा और चर्चा को शामिल जो है पूरा नहीं कराया जा सका।
जी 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 जी
इस बीच में संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी भी खड़े हुए, उन्होंने बार बार आह्वान किया विपक्ष से कि आप चर्चा में आप चर्चा की मांग कर रहे थे, पर्याप्त समय सदन के अंदर उसको दिया गया है, चर्चा में शामिल हो जाइए, संसदीय वो मंच है।
जी जी प्रहलाद जोशी जी ने क्या कहा सदन के भीतर, एक बार हम दिखा देते हैं दर्शकों को, लेकिन आपने जानकारी दी और बहुत सारे बिंदुओं पर प्रकाश डाला। सूरज, बहुत बहुत धन्यवाद। सूरज मोहन झा बता रहे थे कि प्रहलाद जोशी संसदीय कार्य मंत्री उठे और उन्होंने आ, कहा कि विपक्ष का जो रवैया है वो ठीक नहीं है। क्या कुछ कहा सदन के भीतर संसदीय कार्य मंत्री ने, देख लेते हैं।
महामहिम राष्ट्रपति को धन्यवाद प्रस्ताव है। इसमें कभी भी राष्ट्रपति को जब धन्यवाद प्रस्ताव हम रखते हैं, इसमें शोर शराबा नहीं होता है। इसलिए ये परंपरा है। A precedent is that never while giving the thanks to the honourable राष्ट्रपति जी, I say this will not happen, this interruption.
सभा की।
जी हाँ, संसदीय कार्य मंत्री कहते हुए कि परंपरा का निर्वाह करे विपक्ष, क्योंकि जब भी राष्ट्रपति के अभिभाषण धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा शुरू होती है तो चर्चा जो है अच्छे वातावरण में की जाती है और कभी भी इस तरीके का शोरगुल कभी भी राष्ट्रपति के अभिभाषण के धन्यवाद प्रस्ताव पर शुरू हुई चर्चा में नहीं हुआ है। और इससे पहले लोकसभा अध्यक्ष ने इस बार इस पर भी ध्यान आकर्षित करवाया सदन का कि राष्ट्रपति के अभिभाषण में भी इस तरीके का रवैया रहा था विपक्ष का। और एक कांग्रेस के माननीय सांसद ने तो काफ़ी नारेबाजी भी की थी और उसी को बढ़ाते हुए, उसी बात को स्पष्ट करते हुए संसदीय कार्य मंत्री ने कहा कि राष्ट्रपति के अभिभाषण के धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा में इस तरीके का शोरगुल संसदीय जो है परंपरा से काफ़ी जो है उसकी परंपरा को कहीं ना कहीं गलत एक तस्वीर पेश करता है। सदन में आज में आज के लिए इतना ही। सदन में आज में आपसे फिर भेंट होगी। फिलहाल मुझे आज्ञा दीजिए, लेकिन देखते रहिए लोकसभा टीवी। नमस्कार।